Next question, it says a particle shows distance time curve as given in the figure. Maximum instantaneous velocity of the particle is uh, around the point. हमारे ऑप्शन है ए बी सी डी और ग्राफ जो अपने को बना रखा है बहुत ही सिंपल सवाल है ये। अगेन ग्राफ थ्योरी इसीलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है बिकॉज ग्राफ पे देखिए डायरेक्ट सवाल पूछा हुआ है। सवाल कुछ इस प्रकार है कि पार्टिकल का ग्राफ अपने को ऐसे लगभग कुछ ऐसे दिया हुआ है और अपने चार पॉइंट है, यहाँ पे ए, यहाँ पे बी, यहाँ पे सी और यहाँ पे आपका डी पॉइंट है। हमसे ये पूछा है कि ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ है और हमसे पूछा है कि आपको ये बताना है कि यहाँ पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का या स्पीड कहाँ पे सबसे ज़्यादा होएगी। नाउ ये अपने को बात पता है, वेलोसिटी या स्पीड को हम लिखते हैं D S by D T, this is nothing but slope of this graph. तो जहाँ पे स्लोप सबसे ज़्यादा है वहाँ पे आपकी वेलोसिटी या स्पीड की वैल्यू सबसे ज़्यादा होएगी और स्लोप यहाँ पे सी पे सबसे ज़्यादा है, तो इसलिए आपका आंसर होना चाहिए सी। नाउ इस सवाल में एक और एडिशनल चैलेंज ये है कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए डी है, ऑप्शन नंबर बी ए है, ऑप्शन नंबर सी बी है और ऑप्शन नंबर डी सी है। अक्सर लोग यहाँ पे ओमार भरते हुए एक चीज़ गड़बड़ करते हैं। अगर आपने सही आइडेंटिफाई भी कर लिया कि सी आंसर होना चाहिए तो लोगों के दिमाग में चल रहा होता है सी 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 और जाके ऑप्शन सी मार्क कर देते हैं। नहीं, इसका आंसर होएगा option number D, D for Delhi आपका ऑप्शन नंबर डी होएगा because it option number D से सी। So based on this हम कह सकते हैं option number D would be the right answer.